बुलाती है मगर जाने का नहीं। जैसे जैसे शाम होती है वैसे वैसे ये आपको बुलाती है। लेकिन मैं फिर से आप लोगों को कह रहा हूं कि ये दस बार बुलाएगी, सौ बार बुलाएगी, लेकिन आपको एक बार भी नहीं जाना है, क्योंकि वो आपकी मौत की वजह बन सकता है। WHO ने ये कहा है कि जो भी अल्कोहल को कंज्यूम करते हैं, हर साल ढाई लाख लोग जो है इंडिया के अंदर उनकी डेथ होती है। WHO ने आखिरकार ऐसा कहा क्यों है, इसके पीछे बेसिस क्या है, उसको हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन मैं आप लोगों को यह भी समझाऊंगा कि लीवर की जो डिजीज है वो कैसे उसकी शुरुआत होती है और सीरोसिस को क्यों वापस से हम लोग इरिवर्सिबल क्यों नहीं कर सकते। जैसे मान लीजिए कोई बीमारी आपको हो गई है, हम उसको वापस से क्योर कर लेते हैं, डॉक्टर के पास गए, दिखाया हमने, मेडिसिन ली और उसके बाद में वो जो बीमारी है वो ठीक हो जाती है। लेकिन लीवर सिरोसिस के अंदर ऐसा क्या होता है कि वो ठीक नहीं हो पाता है, एक बार डैमेज हो गया तो परमानेंटली जो है वो डैमेज हो जाता है। WHO की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये वैसे तो आर्टिकल थोड़ा सा पुराना है, लेकिन हमारे लिए काफी एक उपयोगी इंफॉर्मेशन है कि 2.6 लाख जो इंडियंस हैं वो हर साल उनकी डेथ होती है। और यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि ये आर्टिकल की एक कॉपी है। Alcohol kills about 2.6 lakh Indians every year by causes like liver cirrhosis, cancer, drunk driving. मतलब तीन रीजन है, 2.6 लाख जो लोग हैं वो हर साल मर रहे हैं। इसके पीछे तीन रीजन बताए हैं। पहला है लीवर सिरोसिस, दूसरा है कैंसर और तीसरा है ड्रंक ड्राइविंग, जो कि तीनों एक चीज से रिलेट करते हैं और वो है अल्कोहल। आप हमारे इस चैलेंज के साथ में जरूर जुड़िए। 31 दिन तक हम लोगों ने इस चैलेंज को शुरू किया है, 1 जून से शुरू होने वाला है। आप लोग एक क्वेश्चन जरूर पूछते हैं कि सर ये 31 दिन ही क्यों? देखिए, कोई भी अगर मान लीजिए कि शराब पीना शुरू कर रहा है तो अगर उसको उससे बाहर निकालना है तो 4 वीक का समय लगता है और कंटिन्यूअस, ये बिल्कुल कंटिन्यूअस होता है, 28 दिन मिनिमम लगते हैं। फिर भी हमने 31 टेक्निक्स को यहां पर इस्तेमाल किया है। आपको लगता है कि आप भविष्य के अंदर कभी आप पी सकते हैं या फिर इसको ले सकते हैं तो आप जरूर इस कोर्स के साथ में जुड़िएगा। लेकिन जिन्होंने 75 डेज का हार्ड चैलेंज लिया था हमारे साथ में पॉर्न एडिक्शन को जो है खत्म करने के लिए, उनके लिए भी बहुत जरूरी है, क्योंकि एक हार्ड चैलेंज जो है वो आपके लिए थोड़ा सा कंटिन्यू हो जाएगा। आपको alcohol coupon code use, use करके इसको डिस्काउंट प्राइस के अंदर अवेल करना है। फ्लैट 50% मिलेगा और कोड यूज करेंगे तो एक्स्ट्रा 30% डिस्काउंट आप लोग को मिलेगा। ये ऑलरेडी कोर्स हमारा रनिंग के अंदर है, आप इसके साथ में जरूर जुड़िएगा। ये 75 डेज का हार्ड चैलेंज है जिसमें मैंने आप लोगों को 75 टेक्निक्स बताई थी, 75 रियल स्टोरीज के साथ में कि आप लोग कैसे पोर्नोग्राफी से दूर रह सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर आप लोगों की जो कंसंट्रेशन है, आपका फोकस है, आपकी जो क्लियर थिंकिंग है, उसकी धज्जियां उड़ जाती हैं। आप लोग बहुत लंबे समय से पोर्नोग्राफी को एक्सेस कर रहे हैं, लेकिन उसके एडवर्स इफेक्ट क्या होते हैं ये आप लोगों को पता नहीं होता है। जब आपके रिजल्ट सामने आते हैं, आप बिजनेस में अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, आप अपने जो एग्जाम्स के रिजल्ट्स हैं उनको नहीं बना पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। तो Study Glows coupon code use करके आप लोग डिस्काउंट प्राइस में इसको अवेल कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं कि आखिरकार है क्या। ये जो 2.6 लाख जो डेथ्स हैं हर साल हो रही हैं। तीन रीजन इसके पीछे है, एक तो है लीवर सिरोसिस, दूसरा है कैंसर और तीसरा है रोड एक्सीडेंट्स जो हो रहे हैं, जो कि ड्रंक ड्राइविंग के कारण हो रहे हैं। इन तीनों रीजंस के अंदर सबसे पहले हम लोग लीवर सिरोसिस को समझते हैं कि आखिरकार ये है क्या। देखिए, ये है हमारा हेल्दी लीवर। लीवर का पहले मैं आप लोगों को फंक्शनिंग बता देता हूं कि लीवर काम कैसे करता है। आप लोग देखते हैं कि डिटॉक्सिफिकेशन, हमारी बॉडी के अंदर जितने भी जहरीले पदार्थ हैं उनको वापस से बाहर निकालने का काम जो है वो लीवर करता है। मतलब डिटॉक्सिफिकेशन का काम लीवर करता है। जैसे मान लीजिए कि आपने शराब पी है तो वो शराब जो है वो लीवर के अंदर जाकर स्टोर होती है और वहां से ही फिल्टर्ड होकर बाहर निकलती है। लेकिन अगर लीवर की फंक्शनिंग के ऊपर ओवरलोड कर दिया जाएगा तो एक हद होती है किसी भी ऑर्गन के काम करने की। तो ये जो लीवर है ये अपनी फंक्शनिंग को इंबैलेंस कर लेगा और उस कंडीशन में धीरे धीरे ये डैमेज होना शुरू हो जाएगा। जैसे यहां पर लिखा हुआ है फैटी लीवर। अगर मान लीजिए कि आप ऑयल को ज्यादा कंज्यूम कर रहे हैं तो धीरे धीरे फैट जो है वो आपके लीवर के अंदर इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। वैसे तो इसका काम यह होगा कि जो फैट इसके पास में आ रहा है उसको फिल्टर करेगा और उसको वहां से साफ कर देगा, लेकिन ज्यादा ही आप लोग फैटी जो फूड है उसको कंज्यूम कर रहे हैं तो लीवर जो है वो फैटी होता चला जाता है। वैसे ही अल्कोहल के साथ में भी है कि अल्कोहल को ज्यादा कंज्यूम करेंगे तो लीवर जो है वो थोड़ा सा डैमेज होना शुरू हो जाता है। ये शुरुआती स्टेज है। इसके साथ में इसके ऊपर हल्के हल्के दाने आप लोग देख सकते हैं। ये बेसिकली सिरोसिस जो है उसकी पहली स्टेज है। और आप लोगों को बता दूं कि सिरोसिस को वापस से हम लोग रिवर्स नहीं कर सकते हैं। अगर आप लोगों को लगे कि मेडिसिन का यूज करके वापस इसको ठीक कर सकते हैं तो सिरोसिस कभी भी जो है वो ठीक नहीं होता है और अंत में जाते हुए सिरोसिस आपको हो जाता है और ये कैंसर का एक कारण बनता है। तो लीवर सिरोसिस के कारण हर साल जो है वो डेथ होती है। इसके बारे में अलग से डेटा भी हम लोग देखेंगे। The link between alcohol and health problems, आपकी जो हेल्थ प्रॉब्लम्स है और अल्कोहल जो है इसके बीच में बहुत गहरा संबंध है। मतलब एक्सपर्ट्स का ये कहना, उनकी डिमांड ये है कि नेशनल लेवल पर एक पॉलिसी ऐसी बननी चाहिए जो कहीं ना कहीं लोगों को हेल्थ इश्यूज के बारे में कंसर्न करे, हेल्थ इश्यूज के बारे में बताए कि आखिरकार क्या-क्या जो हेल्थ इश्यूज जो है वो आप लोग फ्यूचर के अंदर फेस कर सकते हैं। ऐसा मानना है, ऐसा डिमांड जो है वो की गई है पॉलिसीज के अंदर। अगर हम लोग देखें, जैसे महाराष्ट्र की कल भी हम लोग बात कर रहे थे कि स्टेट जो है वो कैसा अपना दोगलापन दिखाते हैं। महाराष्ट्र की कल हम लोग बात कर रहे थे कि महाराष्ट्र के अंदर 18 साल का जो लड़का है वो किसी भी लीकर शॉप पर जाकर उस लीकर को खरीद सकता है लेकिन कंज्यूम नहीं कर सकता। अगर वो कंज्यूम करना चाहता है तो उसको 25 साल और जो है यानी कि आगे लगभग आपको 7 साल जो है वो और बिताने पड़ेंगे। तो हम लोग सीधा सीधा ये कह सकते हैं कि महाराष्ट्र के अंदर अगर कोई भी लड़का जो 18 साल का है वो शराब की दुकान पर खड़ा है, शराब वहां से खरीद लेगा लेकिन पी नहीं पाएगा, उसको 7 साल इंतजार करना पड़ेगा और फिर बाद में वो शराब पी सकता है। ये देखिए आप लोग डिफरेंशिएट। गोवा के अंदर अगर हम लोग देखें तो यही एज जो है वो आप लोग को देखने को मिलती है 18 साल, जबकि महाराष्ट्र के अंदर कितनी है 25 इयर्स।
ठीक है, तो ये पूरे नेशनल वाइड जो है वो एक ही रूल यहाँ पर होना चाहिए। अलग-अलग रूल्स को यहाँ पर बनाना कहीं ना कहीं गलत है। सभी के लिए एज इक्वल होनी चाहिए, या तो 18 साल कर दीजिए, या 21 साल कर दीजिए, या फिर 25 साल कर दीजिए। ठीक है, it is time for a central law, मतलब अभी जो है वो जरूरत है कि सेंट्रल कुछ ऐसे लॉज बनाए जिससे कि हमारा यूथ एक टाइम जो एज लिमिट होती है उसके बाद में ही अल्कोहल को कंज्यूम करे, इससे पहले वो अल्कोहल को कंज्यूम ना कर पाए। मतलब हम लोग यूरोपियन जो मॉडल है इसको कॉपी करने की कोशिश तो करते हैं, उस कल्चर को अडॉप्ट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो कॉपी करने के चक्कर में हम लोग हमारे कल्चर को पीछे की तरफ छोड़ देते हैं और उसकी, उसका जो हर्जाना है वो हम लोग को भुगतना पड़ता है। WHO की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अराउंड 6000, मतलब 6000 लोग जो है पूरे वर्ल्ड वाइड हर दिन अल्कोहल को कंज्यूम करने से उनकी डेथ होती है। इसमें से अगर हम लोग देखें तो 28% जो लोग हैं उनकी डेथ होती है किसके कारण? इंजरीज के कारण। और वो इंजरीज कैसे मिली है उनको? चाहे ट्रैफिक क्रैशेस हुए हैं, सेल्फ हार्म उन्होंने किया है, या वायलेंस के कारण लगभग 28% जो लोग हैं उनकी डेथ होती है। 21% जो लोग हैं ड्यू टू डाइजेस्टिव डिसऑर्डर, मतलब जिन्होंने अल्कोहल को कंज्यूम किया है और उनकी बॉडी के अंदर जो पाचन क्षमता है, डाइजेस्टिव इश्यूज जो है वो क्रिएट होना शुरू है और उसके कारण उनकी डेथ जो है वो हो, हो चुकी है। 19% की अगर बात करें due to the cardiovascular disease, इनकी जो डेथ हो रही है 19% की। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत सारी डिजीज जो है वो अल्कोहल के कारण हम लोग अपने शरीर के अंदर देखते हैं। हम देखिए क्या वाकई में अल्कोहल जो है, जैसे एक, एक स्टूडेंट का मेरे पास में मैसेज आया कि सर यूरोपियन जो कंट्रीज हैं वहाँ पर सर्दी बहुत पड़ती है, जैसे नॉर्वे है, ठीक है, नॉर्वे के अंदर सर्दी बहुत पड़ती है तो वहाँ पर लीकर को कंज्यूम किया जाता है, तो क्या सर्दी से बचने के लिए किया जाता है? देखिए वो उनके कल्चर का पार्ट है, उनके कल्चर का मुकाबला हम नहीं कर सकते और करना भी नहीं चाहते हैं हम लोग। तो ये एक भ्रम की स्थिति है कि वो लोग केवल सर्दी से बचने के लिए ही अल्कोहल का कंज्यूम करते हैं, ऐसा नहीं, उनका कल्चर का पार्ट बन चुका है। जैसे हम लोग दूध पीते हैं, हम लोग जैसे शाम के समय क्या करते हैं, रात को सोने से पहले दूध को कंज्यूम करते हैं, तो वो हमारे कल्चर का पार्ट बन चुका है। हर फैमिली के अंदर देख लीजिए कि अगर कोई बड़े हैं वो बच्चों को ये कहते हैं कि यार थोड़ा सा दूध जो है वो पीना चाहिए, ठीक वैसे ही वहाँ पर भी है। अच्छा, एक लाख जो डेथ है वो हो रही है किसके कारण? इंडिया के अंदर रोड एक्सीडेंट्स के कारण एवरी ईयर। आप लोग देख सकते हैं कि एक लाख जो डेथ हो रही है जो कि अल्कोहल को कंज्यूम करते हैं और उनकी डेथ हो रही है एक्सीडेंट्स के अंदर। तीस हजार जो डेथ हो रही है वो कैंसर, कैंसर पेशेंट से हर साल। मतलब ये आंकड़े जो है वो गिराने की आवश्यकता भी नहीं होनी चाहिए, आप लोग खुद जो है इस चीज को समझ सकते हैं कि कितना बड़ा इशू है। लीवर सिरोसिस के कारण लगभग 1.4 लाख जो डेथ है वो हर साल इसके कारण हो रही है। और ये बेसिकली इसका रीजन क्या है, वो है अल्कोहल को कंज्यूम करना। तो WHO ने जब इस चीज को कह दिया है कि लगभग ढाई लाख लोग जो है वो हर साल इंडिया के अंदर इससे डेथ हो रही है। तो कहीं ना कहीं हम लोग को समझने की ज़रूरत पड़ेगी। और इसमें एक छोटा सा प्रयास मेरा है कि मैं आप लोगों को 31 टेक्निक्स बताऊँगा कि कैसे आप लोग इससे बाहर निकल सकते हैं। 31 रियल लाइफ स्टोरीज मैं आप लोग को बताऊँगा 31 चैलेंजेस मैं आप लोग को दूँगा कि ताकि आप लोग उनसे इंस्पायर हो सके। इसके साथ में ही साइकोलॉजिस्ट और डॉक्टर्स के साथ में मैं पाँच पॉडकास्ट करूँगा, जिनकी मदद से आप लोग लाइव जो है उनसे बातचीत कर पाएँगे कि आखिरकार प्रॉब्लम जो है वो आखिरकार है क्या, ठीक है? आप लोग वेबसाइट को ज़रूर विज़िट कीजिएगा, अल्कोहल कूपन कोड यूज़ करके आप लोग डिस्काउंट प्राइस के अंदर इसको अवेल कर सकते हैं। 75 डेज़ का हार्ड चैलेंज ऑलरेडी आप लोग के लिए अवेलेबल है, आप लोग इसके साथ में भी जुड़िएगा। Study glows coupon code use करके आप लोग इसके साथ में ज़रूर जुड़ सकते हैं। लेकिन बस बात यह है कि आप लोग इस चैलेंज के साथ में ज़रूर हमारे साथ में जुड़िएगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तो धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।